हेलो Pisces, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए नवंबर 2020 की लव टैरो रीडिंग। सबसे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं या आप वीडियोस देखते हैं, आपने अभी तक इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और चलिए Pisces देखते हैं कि नवंबर मंथ आप लोगों की लव लाइफ में क्या लेकर आ रहा है। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। सबसे पहले में हम देखेंगे कि आपकी क्या एनर्जीज़ हैं, दूसरे सेट में हम देखेंगे कि आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं और तीसरे सेट में हम देखेंगे कि फाइनली नवंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपकी रीडिंग देखें Pisces, दो चीज़ें मुझे बहुत ज़्यादा दिख रही हैं नवंबर मंथ के लिए। एक तो कि कोई सेलिब्रेशन हो रही है, देखिए यहाँ पे द सन का कार्ड है, थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है, पार्टिसिपेशन का कार्ड है और आपके Partner के लिए यहाँ पे द हेरोफेंट का कार्ड है। और हेरोफेंट किसी रिलीजियस सेरेमनी की बात करता है, मैरिज की बात करता है। तो कहीं अगेन मैं कहूँगी किसी तरीके का रीयूनियन, किसी तरीके का गेट टुगेदर और सेलिब्रेशन नवंबर मंथ में मुझे दिख रहा है। और यहाँ पे देखिए हमारे पास तीन पेजेस के कार्ड हैं और ये तीनों कार्ड्स कहते हैं कि इमेच्योर एनर्जीज रह सकती हैं आपकी तरफ से और आपके Partner की तरफ से। चलिए डिटेल में देखते हैं कि नवंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपके लिए देखें Pisces, यहाँ पे डीपर लेवल के लिए हमारे पास कार्ड्स हैं receptivity, inner voice and healing. और हीलिंग का कार्ड मुझे कहता है कि हो सकता है पीछे कुछ इश्यूज आपके relationship में रहे हों, कुछ चीज़ें आपको हर्ट करी हों और नवंबर मंथ में या तो आप उनको हील करने पे फोकस कर रहे हैं या किसी तरीके की हीलिंग हो रही है, क्योंकि आपकी एनर्जीज मुझे बहुत ग्रेट दिख रही हैं नवंबर मंथ के लिए। यहाँ पे इनर वॉइस का कार्ड मुझे कहता है कि आप अपनी गट फीलिंग, अपनी इंट्यूशन पे बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। जो भी आपकी इनर वॉइस कह रही है आप उसको फॉलो कर रहे हैं। और इस वीक, सॉरी इस मंथ जो लोग नहीं कर रहे हैं उनके लिए इनर वॉइस का कार्ड मुझे कहता है कि प्लीज़ अपनी गट फीलिंग, अपनी इंट्यूशन को ना इग्नोर करें। यहाँ पे रिसेप्टिविटी का कार्ड मुझे कहता है कि बहुत एक लव, बहुत एक प्यार, बहुत एक मोहब्बत आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, लेकिन कहीं डीपर लेवल पे आपकी एक रिसीविंग वाली एनर्जीज दिख रही हैं, आपकी एक पैसिव एनर्जीज दिख रही हैं, जहाँ पे आप बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं या बहुत ज़्यादा अटैच नहीं होना चाह रहे हैं। अगेन मैं कहूँगी कि डीपर लेवल पे कहीं एक विड्रॉल वाली एनर्जीज हैं। दो सरफेस लेवल पे यहाँ पे सन का कार्ड मुझे कहता है कि बहुत एक एंथुजियाज्म रह सकता है, एक्साइटमेंट रह सकती है, एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड आपका दिख रहा है, कुछ चीज़ों को लेके बहुत क्लियर होते हुए दिख रहे हैं, एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है और बहुत इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। बहुत ज़्यादा आप सरफेस लेवल पे खुश दिख रहे हैं और डीपर लेवल पे मैं कहूँगी कि एक सुकून दिख रहा है, एक पीस ऑफ माइंड दिख रहा है। यहाँ पे देखिए थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है और मैंने आपको बताया कि किसी तरीके का सेलिब्रेशन रह सकता है, रीयूनियन पार्टी रह सकती है, या फिर हो सकता है Pisces कि नवंबर मंथ में आप अपने फ्रेंड से बहुत ज़्यादा मिल रहे हैं, बहुत ज़्यादा उनके साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं। और यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड मुझे कह रहा है कि थोड़ी सी इमेच्योर एनर्जीज आपकी तरफ से रह सकती हैं Pisces. इस चीज़ का ज़रूर ख्याल रखें। किसी चीज़ के लिए आप ज़िद पकड़ सकते हैं, थोड़ी सी स्टबन एनर्जीज रह सकती हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं page of cups and page of swords. तो उनके लिए बहुत ज़्यादा एक इमेच्योर एनर्जीज़ मुझे दिख रही हैं, ओवर सेंसिटिव होते हुए दिख रहे हैं चीज़ों के लिए, ओवर इमोशनल होते हुए दिख रहे हैं, बहुत जल्दी हर्ट हो रहे हैं, बहुत एक डिफेंसिव एनर्जीज़ भी मुझे दिख रही हैं, जहाँ पे you know एक इरिटेशन, एक फ्रस्ट्रेशन रह सकती है बिना किसी बात के। और हो सकता है कि बहुत अच्छे से आपसे बात भी ना करें नवंबर मंथ में, या फिर हो सकता है खासकर नवंबर एंड में जहाँ पे आप अच्छे से बात कर रहे हैं लेकिन उनकी तरफ से आपको एक उल्टा जवाब मिल रहा है, एक you know sarcastic तरीके से बात कर रहे हैं। और यहाँ पर देखिए कंट्रोल एंड हीरोफेंट के भी कार्ड्स हैं और ये दोनों कार्ड्स मुझे कह रहे हैं कि कुछ चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा रिजिड हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा फिक्सेटेड हो रहे हैं, किसी भी तरीके का कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए रेडी नहीं हैं। थोड़ी सी उनकी कंट्रोलिंग एनर्जीज़ भी मुझे दिख रही हैं, डोमिनेटिंग एनर्जीज़ भी दिख रही हैं। हालांकि नवंबर मंथ में वो कबूल करते हुए नहीं दिख रहे, मानते हुए नहीं दिख रहे, बट कहीं डीपर लेवल पे और सरफेस लेवल पे भी एक कंट्रोलिंग, एक डोमिनेटिंग एनर्जीज दिख रही हैं। अगेन मैं कहूँगी कि बहुत ज़्यादा फिक्सेटेड हो रहे हैं कि भाई ऐसे ही होना चाहिए और कुछ रूल्स, कुछ रेगुलेशंस बना रहे हैं और उन पे ही कायम होना चाहते हैं और चाहते हैं आप भी उनको फॉलो करें। तो अगेन you know मैं कहूँगी कि कहीं रिजिड हो रहे हैं कुछ चीज़ों को लेके। और यहाँ पे एग्जिस्टेंस का कार्ड मुझे कह रहा है कि बहुत एक कॉन्फिडेंस भी वो अपने ऊपर फील कर रहे होंगे, कुछ चीज़ों को यूनिवर्स पे छोड़ के आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कि नवंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो नवंबर मंथ के लिए देखिए यहाँ पे हार्मनी का कार्ड है, पार्टिसिपेशन का कार्ड है, द फूल का कार्ड है और ये तीनों ही बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स हैं। तो कहीं you know डीपर लेवल पे नवंबर मंथ में चीज़ें ठीक ठाक जाती हुई दिख रही हैं। पार्टिसिपेशन का कार्ड अगेन हमें कहता है कि हो सकता है आप दोनों किसी कॉमन गैदरिंग में एक साथ जा रहे हैं, अटेंड कर रहे हैं इकट्ठे, और पार्टिसिपेशन के ऊपर किंग ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है, तो कहीं आप इंजॉय तो कर रहे हैं बट कहीं एक कंप्लीट सेटिस्फेक्शन भी मुझे नहीं दिख रहा है। कुछ सिचुएशन ऐसी हो सकती है, सर्कमस्टांसेस ऐसे हो सकते हैं। और यहाँ पे द मून का भी कार्ड है, तो कहीं अगेन देखिए मून के नीचे हार्मनी का कार्ड मुझे कहता है डीपर लेवल पे एक सुकून है, हैप्पीनेस है, टुगेदरनेस है, बट सरफेस लेवल पे या तो सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं, सिचुएशन ऐसी है जिसकी वजह से एक क्लैरिटी नहीं आ पा रही है, कुछ फियर्स आ रहे हैं, कुछ इनसिक्योरिटीज़ आ रही हैं। देखिए जनरल रीडिंग होती है तो सबके लिए यहाँ पे फियर और इनसिक्योरिटी के डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए लोग हो सकते हैं उनकी लव लाइफ में या उनके रिलेशनशिप में जिनकी वजह से थोड़े से इश्यूज आपकी लव लाइफ में आ रहे हैं। कुछ लोगों के लिए सर्कमस्टांसेस और सिचुएशन ऐसी हो सकती है जिसकी वजह से एक फियर है, आप क्लियरली नहीं देख पा रहे हैं। लेकिन अगेन मैं कहूँगी कि अच्छी बात यह है कि डीपर लेवल पे एक सुकून है, एक हार्मनी है। और देखिए यहाँ पे फ्री विल का भी कार्ड है और फ्री विल का कार्ड हमें कहता है कि जो भी इवेंट्स हो रहे हैं हमारी लाइफ में उनके ऊपर कई बारी हमारा कंट्रोल नहीं होता है, हम उनको नहीं चेंज कर पाते हैं। देखिए जैसे सूरज गर्म है तो हम चाह के भी उसको ठंडा नहीं कर पाते हैं, लेकिन गर्मियों में हम अपने आप को कैसे सूरज की हीट से प्रोटेक्ट करें उस पर ही हमारा फोकस रहता है। हम एसी चलाते हैं, हम ज़्यादा पानी पीते हैं। इसी तरीके से फ्री विल का कार्ड कहता है कि कुछ इवेंट्स हमारी लाइफ में डेस्टिन्ड होते हैं जिनको हम नहीं चेंज कर सकते, जिनके लिए हम कुछ भी नहीं कर सकते, बट उनको हम कैसे डील करते हैं, उनके लिए हमारा क्या रिस्पॉन्स होता है, ये बहुत कुछ हमारी लाइफ में डिटरमिन करता है। तो अगेन मैं कहूँगी कि मून का कार्ड मुझे कहता है कुछ चीज़ों की वजह से एक फियर, एक इनसिक्योरिटी रह सकती है। और यहाँ पे फ्री विल का कार्ड मुझे कहता है कि आप उनको कैसे डील करते हैं, आपका क्या रिस्पॉन्स रहता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है और कहीं वही डिसाइड करेगा कि आपकी लव लाइफ में क्या रहेगा। और यहाँ पे देखिए ट्रायंगल का कार्ड है तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है, मैं सबकी बात नहीं कर रही हूँ कि थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस भी है और ये किसी की भी तरफ से हो सकता है और कोई भी हो सकता है। कुछ Pisces के लिए हो सकता है कि ये थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस उनकी तरफ से है और इनफैक्ट मैं कहूँगी Pisces आपकी तरफ से ज़्यादा दिख रहा है क्योंकि आपके लिए यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है। आप किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, आपकी फैमिली की तरफ से कहीं एक ऑपोजिशन आपको मिल रहा है, आपके फ्रेंड्स या कोई भी आपको इन्फ्लुएंस कर रहा है। और कुछ Pisces के लिए उनके Partner की तरफ से हो सकता है कि आपके Partner किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं या उनकी फैमिली की तरफ से कुछ ऑपोजिशन है या उनको you know कोई उनका फ्रेंड, कोई कोलीग इन्फ्लुएंस कर रहा है आपके ख़िलाफ़ या इस रिलेशनशिप के ख़िलाफ़। तो ये एक थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस कुछ Pisces के लिए मुझे दिख रहा है। By the end of November चीज़ें अच्छी जाती हुई दिख रही हैं, बट कहीं you know कोई चीज़ ओवर हो रही है, आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक ओवर लव कर रहे हैं, ओवर पैम्पर कर रहे हैं, ओवर अटेंशन दे रहे हैं, तो इसको आप ज़रूर चेक करें क्योंकि कोई भी चीज़ ओवर हमें नुकसान देती है। बट you know एक प्यार मोहब्बत दिख रहा है मुझे और बहुत अच्छी एनर्जीज़ भी डीपर लेवल पे दिख रही हैं, बट सरफेस लेवल पे कहीं इवेंट्स, सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस इतने सपोर्टिव नहीं दिख रहे हैं और शायद यही रीज़न हो सकता है Pisces कि आप बहुत एक सेटिस्फेक्शन, बहुत एक कंटेंटमेंट नहीं फील कर रहे हैं। यहाँ पे फूल का कार्ड है और ये कार्ड मुझे कहता है कि हो सकता है बहुत सारे Pisces going with the flow वाली एनर्जीज में रह रहे हैं और अगर ऐसा आप नहीं कर रहे हैं Pisces तो प्लीज़ ऐसी ही एनर्जीज़ में रहें, तभी आप अच्छे से एंजॉय कर पाएंगे। बहुत ज़्यादा सोचें ना, बहुत ज़्यादा चीज़ों को एनालाइज ना करें, जैसे चीज़ें आ रही हैं उनको लेते जाएं। और शायद फ्री विल का कार्ड भी हमें वही चीज़ बोलता है। यहाँ पे फेथ का कार्ड है और ये भी यही बोलता है कि कुछ चीज़ें हमारे हाथ में नहीं हैं, उनको ना चेंज करने की कोशिश करें, उनको यूनिवर्स पे छोड़ें और जो चीज़ें अच्छी हो रही हैं आपकी लव लाइफ में नवंबर मंथ में, उनको आप इंजॉय करें। और ऐसा बहुत सारे Pisces करते हुए भी दिख रहे हैं, जो नहीं कर रहे हैं उनके लिए कार्ड कह रहे हैं कि प्लीज़ अगेन मैं कहूँगी कि गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज़ में रहें और जो चीज़ें अच्छी हो रही हैं उनको एंजॉय करें, कोई भी चीज़ ओवर ना करें। और अगर आपकी तरफ से कुछ इमेच्योर एनर्जीज़ हैं तो उनको चेक कर लें और अगर ऐसा आप करते हैं Pisces तो नवंबर मंथ आपकी लव लाइफ के लिए बहुत अच्छा जाएगा।